नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं CNN News तो चले शुरुआ करते हैं आज की प्रमो खबर से भगी रतिर राजा ने बड़े प्रयतनों से गंगा मैया को स्वर्ग से धर्ती पर मानव कल्यान के तू लाएं जिसको प्रत्यक्षि शिवजी ने अपनी जताओं में स्थान दिया गए इसलिए यह यह शिवगंगा बन गई यह जीवन दाइनी है और शिव ने हमालया में गं संपूर्ण विश्वधार का बड़ा सपना देख कर शिव गंगा प्राइविट लिमिटेड नाम से एक कंपनी रजिस्टर की है जो गंगा की तरह धीरे-धीरे संपूर्ण विश्व में फैल कर विश्व व्यापक बनेगी और संपूर्ण विश्व का कल्यान करने के लिए मागंगा की तरह वर्दान साबित होगे ऐसा विश्वास शिव जी का वर्दहस्त और मागंगा का वर्दान इसी लिए वह कंपनी शिव गंगा नाम से पहचानी जा रही है अजय कुमर पांडे जी ने बड़े स्रत्ता भाव से संपूर्ण विश्व दार खा बड़ा सपना देखकर शिव गंगा प्राइवेट लिम्टेड नाम से कंपनी रश्टर के जो गंगा की तरह देरे देरे संपूर्ण विश्व में पैल कर विश्व व्यापक पनेगी और संपूर्ण विश्व का कल्यान खरने की मागंगा की तरह वर्दान शादित होगी अज़र विश्वास हैं शिव जी का वरधास्त और मागंगा का वर्दान है इसलिए यह कंपनी शुगों का नाम से पैचानी जा रही है हर हर बोली हर हर गंगी गंगा जिसे बहुत ही पवित्र नदी माना जाता है कहा जाता है मात्र गंगा स्नान से हमारे सारे पाप धुल जाते हैं इसलिए मनुष्य अपने जीवन में एक बार गंगा स्नान जरूर करता है शास्त्रों में भी गंगा को देव नदी कहा गया है पुरानों में गंगा की उत्पती के बारे में अनेक मान्यताएं भी प्रसिद हैं एक मान्यता के अनुसार ब्रह्मा जी के कमंडल का जल गंगा नामक युवती के रूप में प्रकत हुआ था एक अन्यक अथा के अनुसार ब्रह्मा जी ने विश्नु जी के चर्णों को आदर सहित धोया और उस चल को अपने कमंडल में एकत्रत कर लिया तीसरी मान्यता के अनुसार गंगा परवतों के राजा हिमवान और उनकी पतनी मैना की पुत्री है इस प्रकाल गंगा जी देवी पारवती की बहन भी है प्रतियक मान्यता में ये अवश्य आता है कि गंगा जी का पालन पोशन स्वर्ग में ब्रह्मा जी के संग्षन में हुआ इस नदी को प्रत्वी पर लाने का का महाराज भागीरत ने किया था इसे भगवान शिव अपने सिर पर धारन किये हुए है तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे श्री हरी के चर्णों से गंगा शिव जी की जटाओं में क्यूं और कैसे विराजमान हु क्यूंकि गंगा का जल इतना पवित्र होता है जो भी इसे ग्रहन कर लेता है उसके सारे पाप धुल जाते हैं। सारी धरती नश्ट हो जाएगी और मैं रसातल में चली जाओंगी। गंगा को ये अभिमान था कि कोई उनका वेग सहन नहीं कर सकता। ये सुनकर भागिरत सोच में पढ़ गए। लेकिन वो जानते थे महादेव उनकी मदद अवश्य करेंगे। तब उन्होंने भोले नात उनसे कह दिया। शिव जी ने भागिरत को तथास्तु गह उनकी प्राथना सविकार की। गंगा जैसे ही स्वर्ग से प्रत्वे पर उतरने लगी। गंगा का गर्व दूर करने के लिए शिव ने उन्हें जटाओं में क्याद कर लिया। वे छट पटाने लगी और शिव से माफी मागी। तब शिव ने उन्हें जटा से एक छोटे से पोखर में छोड़ दिया। जहां से गंगा साथ धराओं में प्रवाहित हुई।